Bihar STET परीक्षा 2019 पर एक PIL दर्ज हुई थी। दोस्तों, आप सभी देख सकते हैं केस नंबर आप सभी अभ्यर्थियों के समक्ष है और इसकी जो जजमेंट हुई है उसके बाद 19 मई 2020 के डेट में जो ऑर्डर दी गई है यहाँ पर अपलोड कर दिया गया है। आप सभी जो है साइट पर विजिट करके चेक कर सकते हैं। क्या कुछ कहा गया है इस वीडियो में मैं फुल अपडेट आप लोगों को देने वाला हूँ, तो पूरे वीडियो को अंत तक आप देखते रहिए ताकि पूरी अपडेट आपको पता चले। देख सकते हैं इसमें सारी अपडेट दी गई है। इसमें प्रेजेंट रूप से PIL दर्ज की गई थी, मुख्य रूप से स्टेट परीक्षा 2019 जो 28 जनवरी 2020 को कंडक्ट हुई थी उसको कैंसिल कराने और स्टे लगाने को लेकर PIL दर्ज किया गया था। और इसमें लिखा गया है कि 317 केंद्रों पर पूरे बिहार में परीक्षा हुए हैं और स्पेशल कैंडिडेट्स के लिए स्पेशल व्यवस्था थी परीक्षा देने के लिए। चीटिंग हुआ है, क्वेश्चन जो है डिले पहुंचा है, क्वेश्चन का डिस्ट्रीब्यूशन जो हुआ है देर से हुआ है, ये सारी बातें मेंशन की गई है। और शिकायत होने के बाद जब पुलिस पहुंची तो वहां पर OMR सीट फटा हुआ मिला, क्वेश्चन पेपर फटा हुआ मिला और इसे पुलिस भी जब्त की है। हंगामा भी सेंटरों पर हुआ और क्वेश्चन पेपर जो वायरल हुआ है, परीक्षा शुरू जो हुई थी 10 बजे हुई थी और उसके 8 मिनट बाद क्वेश्चन पेपर जो था वो वायरल हो गया। तो यहाँ पर पूरी बात बता दी गई है। वहीं पे आर्टिकल 14, 16 और 19 का हवाला देते हुए ये पूरी अपडेट दी गई है और OMR सीट की बात यहाँ पर बताई गई। उसके बाद लास्टली जो अंतिम निष्कर्ष जो निकलता है इस जजमेंट की, कि ये निकलता है कि जितनी भी बातें थी वो रखने के बाद बिहार बोर्ड ने ये स्टेटमेंट दी है। बिहार बोर्ड के तरफ से से ज्ञान शंकर जी कोर्ट में उपस्थित थे और उन्होंने बताया है कि एग्ज़ाम कंडक्ट कराने को लेकर बोर्ड जो है ऑलरेडी कदम जो है उठा चुकी है। अब अगली कार्रवाई होगी, यानी कि परीक्षा कंडक्ट होगी और ये परीक्षा तब कंडक्ट होगी दोस्तों, यहाँ पर लिख दिया गया है कि जब कोविड 19 जो अभी पेंडेमिक फैला हुआ है, जब ये नॉर्मल हो जाएगी जाके परीक्षा कंडक्ट होगी Bihar STET 2019 वाली री एग्जाम। वहीं पे हाईकोर्ट ने कही है कि जल्द से जल्द इसकी परीक्षा कंडक्ट कराई जाए, नहीं तो अभ्यर्थियों को जो है ना फ्यूचर में प्रॉब्लम होगा, अपार कष्ट होगी। इसलिए बोर्ड जो है इस परीक्षा को जल्द से जल्द कंडक्ट कराए। जो संक्रमण फैला हुआ है, जैसे ही ये नॉर्मल हो जाती है परीक्षा कंडक्ट कराई जाएगी। दोस्तों, आप सभी अभ्यर्थी देख सकते हैं कि Bihar STET परीक्षा को कैंसिल कराने को लेकर और स्टे लगाने को लेकर एक बड़ी अपडेट आप सभी अभ्यर्थियों के लिए निकल कर आ रही है। तो पूरे वीडियो को अंत तक देखने के लिए धन्यवाद।